नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। kk pathak के आदेश को लेकर राजभवन ने जारी किया पत्र। बिहार में सितंबर के पहले पखवाड़े में कम बारिश और पड़ेगी अधिक गर्मी। अब सरकारी स्कूल के बच्चों को मिलेगा ये लाभ। sachin tendulkar के घर के बाहर इस वजह से विधायकों ने किया प्रदर्शन। मिशन चंद्रयान तीन और प्रज्ञान रोवर की सेहत को लेकर इसरो चीफ ने दिया बड़ा अपडेट। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। kk pathak के आदेश को लेकर राजभवन ने जारी किया पत्र। इन दिनों शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak के द्वारा बिहार में शिक्षा को लेकर कई फरमान जारी किए जा रहे हैं। इसी को लेकर अब राज्यपाल सह कुलाधिपति के प्रधान सचिव रॉबर्ट एल चोंगथू के द्वारा राज्य के सभी कुलपति के लिए एक पत्र जारी किया गया है, जिसमें स्पष्ट तौर से कहा गया है कि कुछ अधिकारियों की तरफ से सार्वजनिक रूप से भ्रम फैलाने की कोशिश की जा रही है और विश्वविद्यालय प्रशासन की स्वायत्तता को कमजोर करने की कोशिश की जा रही है। इसलिए कुलपति समेत सभी अधिकारियों को आदेशित किया जाता है कि वे सभी राज्यपाल सह कुलाधिपति के आदेश का पालन करें। किसी भी मामले में उनका आदेश ही सर्वोच्च है। अगर राजभवन को छोड़कर किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा विश्वविद्यालय को निर्देश दिया जाता है तो वह बिहार राज्य विश्वविद्यालय अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर का उल्लंघन है। मिशन चंद्रयान तीन और प्रज्ञान रोवर की सेहत को लेकर इसरो चीफ ने दिया बड़ा अपडेट। चंद्रयान तीन की चांद पर लैंडिंग का एक सितंबर यानी आज नौवां दिन है। इस दौरान प्रज्ञान रोवर के द्वारा हर दिन नया अपडेट साझा किया जा रहा है। बता दें कि प्रज्ञान रोवर रोजाना 50 मीटर का सफर तय कर रहा। वहीं अब चंद्रयान तीन और प्रज्ञान रोवर को लेकर इसरो के प्रमुख एस सोमनाथ के द्वारा जरूरी जानकारी साझा की गई है। उन्होंने कहा है कि सब कुछ ठीक काम कर रहा है, सारा डेटा बहुत अच्छे से आ रहा है। उन्होंने उम्मीद जताते हुए कहा है कि चौदह दिन के अंदर तक हमारा मिशन सफलतापूर्वक पूरा हो जाएगा। उन्होंने कहा कि प्रज्ञान रोवर के द्वारा दी गई जानकारी को हम सोशल मीडिया पेज पर सभी के साथ साझा कर रहे हैं। फिलहाल अभी कुछ नया अपडेट सामने नहीं आया है। उन्होंने कहा कि रोवर बिल्कुल हेल्दी है और अच्छे से काम कर रहा है। यूपी से पश्चिम चंपारण के बीच नौ सौ अंठावन दशमलव दो सात करोड़ रुपए की लागत से बनेगी नई रेल लाइन। रेलवे बोर्ड के द्वारा उत्तर प्रदेश से बिहार के पश्चिमी चंपारण के लिए नई rail line Anand Nagar Ghughli via Maharajganj को स्वीकृति दे दी गई है। मालूम हो कि यह रेल लाइन नरकटियागंज गोरखपुर रेलखंड के मध्य स्थित घुघली स्टेशन से महाराजगंज होते हुए आनंद नगर तक जाएगी, जिसकी लंबाई बावन दशमलव सात किलोमीटर होगी और इसे बनाने में कुल लागत नौ सौ अंठावन दशमलव दो सात करोड़ रुपए आएंगे। बता दें कि इसके निर्माण के लिए पहली किस्त का आवंटन कर दिया गया है, जो कि बीस करोड़ रुपए है। अगर अगर इस नई रेल लाइन का निर्माण हो जाता है तो उत्तर भारत से आने वाली ट्रेनों को नरकटियागंज और रक्सौल होते हुए उत्तर बिहार के रास्ते पूर्वोत्तर के राज्यों को एक वैकल्पिक मार्ग मिल जाएगा और उसके साथ ही गोरखपुर नरकटियागंज रेलखंड पर ट्रैफिक का दबाव भी काफी कम होगा। इस परियोजना को पूरा करने के लिए एक सौ इक्यानवे दशमलव एक शून्य पाँच नौ हेक्टेयर भूमि की आवश्यकता होगी, जिस पर कुल सात स्टेशन होंगे और चार हॉल्ट स्टेशन बनाए जाएंगे। इंजीनियरिंग कॉलेजों में खाली बची हुई सीटों पर विकल्प भरने का अवसर आज से। आज यानी कि शुक्रवार से इंजीनियरिंग कॉलेजों में बची हुई सीटों पर दाखिला के लिए Bihar combined entrance examination board यानी कि बीसीई सीईबी की ओर से बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2023 की संयुक्त मेधा सूची के आधार पर विकल्प भरने की शुरुआत कर दी गई है। बता दें कि पंजीयन व विकल्प आज से शुरू हुई, जो कि 4 सितंबर तक चलेगी। पहले चरण का प्रोविजनल सीट आवंटन 8 को जारी होगा, जिसके बाद नामांकन की प्रक्रिया 9 से 11 सितंबर तक चलेगी। वहीं दूसरे चरण का प्रोविजनल सीट आवंटन 15 सितंबर को जारी होगा और फिर नामांकन की प्रक्रिया 16 से 17 सितंबर तक चलेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सूबे के अड़तीस इंजीनियरिंग कॉलेजों में दूसरे चरण के बाद नामांकन की प्रक्रिया समाप्त हो गई है। ऐसे में इस बार मॉपअप राउंड के तहत नामांकन लेने का निर्णय नहीं लिया गया है। बिहार में सितंबर के पहले पखवाड़े में कम बारिश और पड़ेगी अधिक गर्मी। आईएमडी के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार राज्य में सितंबर के पहले पखवाड़े में कम बारिश होने की बात कही गई है, जिससे कि इस दौरान राज्य में दिन और रात का अधिकतम और न्यूनतम तापमान सामान्य से अधिक रहने के आसार है। बता दें कि आईएमडी की आधिकारिक रिपोर्ट के अनुसार सितंबर के पहले सप्ताह में पूरे बिहार में हल्की बारिश होने की संभावना जताई गई है, जो कि सामान्य से कम रहेगी। वहीं दूसरे हफ्ते में मानसून के कमजोर रहने की वजह से प्रदेश में सामान्य से कम बारिश होने की आसार है। सितंबर के पहले सप्ताह में राज्य के उत्तर पूर्व, दक्षिण मध्य और दक्षिण पूर्व में उच्चतम तापमान चौंतीस से छत्तीस डिग्री सेल्सियस और प्रदेश के शेष हिस्सों में पारा इससे भी अधिक छत्तीस से अड़तीस डिग्री सेल्सियस के बीच रह सकता है। सितंबर के पहले सप्ताह में राज्य के उत्तर पूर्व, दक्षिण मध्य और दक्षिण पूर्व में उच्चतम तापमान चौंतीस से छत्तीस डिग्री सेल्सियस और प्रदेश के शेष हिस्सों में पारा इससे भी अधिक छत्तीस से अड़तीस डिग्री सेल्सियस के बीच रह सकता है। इसी तरह सितंबर के दूसरे हफ्ते में प्रदेश के उत्तर पश्चिम के कुछ हिस्सों में पारा अड़तीस डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है। औरंगाबाद में आहर में डूबने से पांच बच्चों की हुई मौत पर सीएम नीतीश ने जताई संवेदना। बीते दिन औरंगाबाद जिले के सरिया थाना क्षेत्र के सोनारचक गांव में आहर में डूबने से पांच बच्चों की मौत हो गई, जिसको लेकर बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar के द्वारा गहरी शोक संवेदना व्यक्त की गई है। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर था, उस पर ट्वीट कर लिखा है कि औरंगाबाद जिले के सलैया थाना क्षेत्र के सोनारचक गांव में आहर में डूबने से पांच बच्चों की मृत्यु बेहद दुखद है। शोक संतप्त परिजनों के प्रति गहरी संवेदना है। सभी मृतकों के निकटतम परिजनों को चार चार लाख रुपए की अनुग्रह राशि अविलंब उपलब्ध कराने का निर्देश दिया। बता दें कि इस घटना को लेकर ग्रामीणों के द्वारा बताया गया कि गांव के पास ही पहाड़ के नीचे जेसीबी मशीन के द्वारा एक तालाबनुमा गड्ढा खोदा गया था, जहां वे बच्चे नहाने पहुंचे थे, लेकिन पानी अधिक होने के कारण सभी बच्चे डूब गए और उनकी मौत हो गई। एसटीईटी अभ्यर्थी ऐसे करे परीक्षा का अभ्यास। एसटीईटी अभ्यर्थी ऐसे करे परीक्षा का अभ्यास। अगर आप भी एसटीईटी अभ्यर्थी हैं और परीक्षा का अभ्यास करना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि एसटीईटी अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र में एक यूआरएल अंकित किया गया है, जिस पर संबंधित अभ्यर्थी जाकर पूर्व कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट का अभ्यास कर सकते हैं। बता दें कि परीक्षा को लेकर वेबसाइट पर हर विषय के विस्तृत सिलेबस पहले ही जारी कर दिए गए हैं। ऐसे में अभ्यर्थी उसको ध्यान में रखते हुए अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं और फिर अपना मूल्यांकन प्रवेश पत्र पर मौजूद यूआरएल लिंक पर प्रश्नों को हल कर अभ्यास कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर किसी अभ्यर्थी को प्रवेश पत्र डाउनलोड करने में या उससे संबंधित किसी भी प्रकार की परेशानी का सामना करना पड़ता है तो वह हेल्पलाइन नंबर शून्य छह चार दो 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 तीन दो शून्य सात चार पर संपर्क कर सकते हैं। सुल्तानगंज में गायिका ऋचा शर्मा ने मचाई धूम। बीते दिन सावन का अंतिम दिन था। ऐसे में भागलपुर के सुल्तानगंज स्थित नमामि गंगे घाट पर मुंबई की मशहूर गायिका ऋचा शर्मा के द्वारा श्रावणी मेला के अंतिम दिन आयोजित हुए सांस्कृतिक कार्यक्रम में अपनी प्रस्तुति दी गई। उन्होंने भोले का लगन, ओम नमः शिवाय सहित भोले बाबा पर आधारित कई भक्ति गीतों की प्रस्तुति दी, जिसे सुन कांवड़िया झूमने लगे। कांवड़ियों ने ताली बजाकर उनका समर्थन किया। वहीं इस दौरान कार्यक्रम में पंचायती राज पदाधिकारी नीलिमा कुमारी, सांख्यिकी पदाधिकारी राजेश कुमार, राजस्व पदाधिकारी रवि कुमार, महिला पुलिस पदाधिकारी किरण सोनी सहित तमाम पदाधिकारी और कर्मचारी मौजूद रहे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस वर्ष सावन की शुरुआत 4 जुलाई से हुई थी, जो कि 31 अगस्त को खत्म हुई। इस साल सावन अंठावन दिनों तक रहा। अब सरकारी स्कूल के बच्चों को मिलेगा ये लाभ। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को लेकर यह निर्देश दिया गया है कि राज्य के माध्यमिक स्तर के स्कूलों में एसी, फ्रिज, टीवी निर्धारित किराए पर लेकर लगाए जाए। वहीं इसके किराए का भुगतान प्रति माह स्कूलों और छात्र के विकास कोष से किया जाएगा। बता दें कि विभाग की ओर से एजेंसी भी तय कर ली गई है जो यह सारे उपकरण उपलब्ध करवाएंगे। मालूम हो कि इस संबंध में शिक्षा विभाग के निदेशक सह अपर सचिव सुबोध कुमार के द्वारा राज्य के सभी शिक्षा पदाधिकारियों को पत्र लिख दिया गया है। इन उपकरणों का सबसे अधिक उपयोग राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद एवं राज्य के सरकारी शिक्षक प्रशिक्षण संस्थानों के आवासीय प्रशिक्षण कार्यक्रमों में किया जाएगा। बीपीएससी सड़सठवीं मेंस परीक्षा को लेकर अहम नोटिस। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो बीपीएससी सड़सठवीं की मुख्य परीक्षा देने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा बीपीएससी सड़सठवीं की मुख्य परीक्षा को लेकर एक नोटिस जारी किया गया है, जिसके तहत अभ्यर्थी अपने डॉक्यूमेंट्स आज से बीपीएससी की साइट पर अपलोड कर सकते हैं। बता दें कि अभ्यर्थी को अपने डॉक्यूमेंट्स को साइट पर अपलोड करने के लिए अपने यूजर नेम और पासवर्ड की जरूरत होगी। मालूम हो कि डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने की अंतिम तारीख पाँच सितंबर तक निर्धारित की गई है। वैसे अभ्यर्थी जो मुख्य परीक्षा में उत्तीर्ण होंगे उन्हें इंटरव्यू के दौरान अपने सारे अपलोड किए गए डॉक्यूमेंट्स की ओरिजिनल और फोटोकॉपी के साथ लाने होंगे, क्योंकि किसी भी सर्टिफिकेट के लिए अलग से कोई समय नहीं दिया जाएगा। jdu की पोल खोल अभियान आज से शुरू। आज से यानी कि शुक्रवार से बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar की पार्टी jdu के द्वारा पूरे बिहार में केंद्र सरकार के द्वारा जाति आधारित गणना रोकने और जनविरोधी नीतियों के खिलाफ पोल खोल अभियान की शुरुआत कर दी गई है। बता दें कि इस अभियान को लेकर jdu के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार यह अभियान तीन चरणों में चलाया जाएगा, जिसके तहत पहले चरण में एक से पाँच सितंबर तक सभी जिला मुख्यालयों में, दूसरे चरण में सात से बारह सितंबर तक प्रखंड मुख्यालयों में मशाल जुलूस और कैंडल मार्च निकाला जाएगा। तो वहीं इसके तीसरे चरण में पंद्रह से बीस सितंबर तक पार्टी के सभी पदाधिकारी के द्वारा अपने अपने घरों में काला झंडा लगाकर विरोध प्रकट किया जाएगा।
राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के खिलाफ बिहार में मुकदमा। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के खिलाफ कोर्ट पर की गई टिप्पणी को लेकर अधिवक्ता सुधीर कुमार ओझा के द्वारा मुजफ्फरपुर सीजेएम कोर्ट में आईपीसी की धारा 500, 501, 504 और 506 के तहत आपराधिक परिवाद दायर करते हुए यह आरोप लगाया गया है कि सम्मानित पद पर रहते हुए जिस तरह का अशोक गहलोत के द्वारा बयान दिया गया है उससे एक वकील होने के नाते उनकी भावना को आहत पहुंचा है। बता दें कि इस मामले पर अब कोर्ट के द्वारा ग्यारह सितंबर को सुनवाई की जाएगी। दरअसल बीते तीस अगस्त को सीएम गहलोत के द्वारा राजस्थान में न्यायिक व्यवस्था पर सवाल उठाते हुए कहा गया था कि अदालतों में इतना भ्रष्टाचार है कि कोर्ट के फैसले तक वकील लिखते हैं, वह जो लिखकर लाते हैं वही फैसला आता है। सभी अदालतों की हालत गंभीर है। विजय सिन्हा का नीतीश तेजस्वी पर आरोप। बीजेपी के वरिष्ठ नेता और विधानमंडल के नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा के द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि बिहार में बड़े भाई और छोटे भाई की सरकार निकम्मी सरकार है। नीतीश तेजस्वी के शासन में शिक्षा का स्तर गिर गया। समस्तीपुर के संत कबीर कॉलेज में स्नातक की परीक्षा के दौरान कई छात्र बेहोश हो गए। समय पर एम्बुलेंस नहीं मिलने के कारण कई छात्रों की दुखद मौत हो गई। बिहार में जब से महागठबंधन की सरकार आई है तब से शिक्षा का स्तर गिर गया है। इस सरकार में जिंदगी की कोई कीमत नहीं रह गई है। यह सरकार बिहार के भविष्य की बलि चढ़ा रहा है। मुख्यमंत्री nitish kumar और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी पांच स्टार और सात स्टार होटल में ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर कर रहे हैं, पिकनिक मना रहे हैं, इंडिया महागठबंधन का फल पटकथा लिख रहे हैं और यहाँ छात्र पानी और एम्बुलेंस के अभाव में दम तोड़ रहे हैं। इस निकम्मी सरकार में थोड़ी सी भी शर्म होती तो इस्तीफा दे देते। sachin tendulkar के घर के बाहर इस वजह से विधायकों ने किया प्रदर्शन। क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले sachin tendulkar के मुंबई स्थित घर के बाहर बीते दिन विधायक बच्चू कडू और उनके समर्थकों के द्वारा ऑनलाइन गेमिंग विज्ञापन को लेकर प्रदर्शन किया गया। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए sachin tendulkar से भारत रत्न वापसी की बात कही। हालांकि बाद में पुलिस के द्वारा विधायक बच्चू कडू और उनके बाईस समर्थकों को मौके से हटाया गया और उन पर महाराष्ट्र पुलिस अधिनियम की धारा सैंतीस के तहत बांद्रा पुलिस के द्वारा मामला दर्ज किया गया। मालूम हो कि प्रदर्शनकारियों का कहना है कि sachin tendulkar वैसे गेमिंग ऐप का समर्थन कर रहे हैं जो युवाओं को बर्बाद कर सकता है। विधायक के द्वारा कहा गया कि अगर sachin tendulkar online gaming app के विज्ञापन से बाहर नहीं निकलते हैं तो हमारे द्वारा गणपति उत्सव के दौरान प्रत्येक गणेश पंडाल के बाहर उनके खिलाफ प्रदर्शन किया जाएगा और विज्ञापन हटाने की मांग की जाएगी। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव चार आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव दो छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ पाँच रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव पाँच दो रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन शून्य रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य तीन रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव तीन चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कमलेश शर्मा, रंजीत मिश्रा, मोहम्मद फहीम, नुन्नू गोलू कुमार, राजकिशोर महतो, भान प्रकाश मौर्य, अंशु प्रिया, जितेंद्र ठाकुर, गीतू यादव, गुनगुन कुमारी, उमेश ऋषिदेव, अनवर करीम खान, पी के पासवान, अनिल कुमार, हलीश्वर कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार राज्य में महागठबंधन सरकार आने के बाद किस विभाग में सबसे ज्यादा सुधार आया है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।